Hello everyone, this is me Summi Jha and welcome to my channel YN Learning classes. Guys, आप में से काफ़ी लोग बोलते हैं मुझे शुरुआत से english बोलनी सीखनी है, मुझे english बिल्कुल भी नहीं आती है। चलो मान लिया आपको शुरुआत से english सीखनी है, लेकिन मैं आपकी ये बात तो बिल्कुल नहीं मानूंगी कि आपको english बिल्कुल भी नहीं आती है। और अभी के अभी मैं आपको ये प्रूफ करके भी दिखाऊंगी कि english आपको थोड़ी बहुत ही सही बट आती तो है। अब ये जो वर्ड्स स्क्रीन पे लिखे हुए हैं, क्या आपको इनके मीनिंग पता है? अरे बिल्कुल पता है। स्टॉप का मतलब रोकना, जंप मीन्स कूदना, रन्स मीन्स दौड़ना, गो मीन्स जाना, कम मीन्स आना और स्लिप मीन्स सोना। इन सभी का मतलब किसे नहीं पता होगा। अरे हम तो ये बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, तो इनका मतलब तो पता ही होगा ना। तो आप कैसे बोल सकते हैं मुझे english नहीं आती? और अगर आपको इनका मतलब पता है तो आप बहुत अच्छी english बोल सकते हैं। आपको पूरी ग्रामर सीखने की ज़रूरत नहीं है। ज़रूरी नहीं है कि आपको सारे सेंटेंसेस फॉर्मेशन आते हों, लेकिन अगर आपको ये वर्ड्स आते हैं तो आप आज के आज बिल्कुल अभी से ही english बोलना शुरू कर सकते हैं। तो आप अगर शुरुआत से english बोलना सीखना चाहते थे तो आपके लिए ये वीडियो बहुत होने वाली है इंटरेस्टिंग। तो वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को पहले ही लाइक कर दें, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इंस्टाग्राम पे मेरे साथ जुड़ने के लिए मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब मैंने आपको बोला कि अगर आपको ये वर्ड्स आते हैं तो आप english सीख जाएंगे, बट आप कहेंगे ये छः सात वर्ड से क्या मैं english सीख जाऊंगी, इसके मतलब मुझे पता है। तो, तो मैं आपको अभी एक मैजिक दिखाती हूँ। अब ये वर्ड्स देखिए, अब इन वर्ड्स के आगे जो है एक सिंबल लग गया है। अब मैं अगर आपसे पूछूं कि ये सिंबल जो है लगने के बाद ये वर्ड्स हैं या सेंटेंसेस, तो आप क्या बोलेंगे? ये वर्ड्स नहीं है, ये अब बन गए सेंटेंसेस, क्योंकि इसके आगे जो है एक्सक्लेमेशन मार्क लग गया। एक्सक्लेमेशन मार्क लगने के बाद ये जो वर्ड है वो वर्ड नहीं रहा, सेंटेंसेस बन गया। ठीक है, अब अगर आपको किसी को बोलना है स्टॉप, देन आप बोलेंगे स्टॉप, रुक जाओ, stop, jump, run, go, come, sleep. ठीक है, इस तरीके से आप ये वर्ड्स को अब सेंटेंसेस के तौर पे यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अब आप बोलेंगे कि ये किसी भी वर्ड के आगे हम लगा देंगे तो क्या वो एक सेंटेंस बन जाएगा? तो नहीं, ये हर किसी के साथ ये अप्लाई नहीं होगा मैजिक। ये कुछ खास वर्ड्स हैं जिनके आगे आप एक्सक्लेमेशन मार्क लगाएंगे तो वो वर्ड्स वर्ड्स नहीं सेंटेंसेस बन जाएंगे, लेकिन ये हर किसी के साथ ऐसा नहीं होगा। ठीक है, तो सबसे पहले तो ये वर्ड्स क्या हैं, ठीक है, what are these words? These are all imperative verbs and are complete sentences. अब ये imperative verbs क्या है, मैं imperative verbs का मतलब आपको बाद में समझाऊंगी, लेकिन उससे पहले ये जो वर्ड्स हैं उसको सिंपल भाषा में समझिए कि ये एक्शन वर्ब है। ठीक है, तो अगर आपको एक्शन वर्ब्स आते हैं तो आप बहुत सारे सेंटेंसेस बना सकते हैं, क्योंकि ये अपने आप में ही कंप्लीट होता है। जैसे स्टॉप है, अगर आपको किसी को बोलना है रुको तो आप बोल सकते हो स्टॉप। अगर आपको किसी को बोलना है कूदो तो आप बोल सकते हो जंप। तो ये अपने आप में ही एक कंप्लीट सेंटेंसेस है।
अब मैंने आपको कहा था इंपेरेटिव वर्ब। अब इंपेरेटिव वर्ब क्या होता है? The imperative verb is an action a speaker want someone else to do, यानी कि आपको कोई भी काम किसी और से करवाना है, किसी को कमांड देना है, ठीक है, उसको बोलते हैं इंपेरेटिव वर्ब। इंपेरेटिव वर्ब्स को हम कमांड वर्ड भी कह सकते हैं, बोसी वर्ब्स भी कह सकते हैं। कमांड का मतलब आदेश देना, बोसी वर्ब्स का मतलब भी आदेश देना, अपना बताना, ऐसा करो वैसा करो, कमांड देना, ठीक है। अब हम ये जो चीज़ है सिर्फ कमांड देने के लिए या सिर्फ किसी को आदेश देने के लिए नहीं यूज़ कर सकते। Not only these, they can also be use to make request, give advice, warn someone and give direction और इंस्ट्रक्शन। अगर आपको किसी को बोलना है खिड़की खोलो, तो आप बोलोगे ओपन द विंडो। लेकिन ये तो हमने नॉर्मली बोला, हम इसको थोड़े गुस्से में बोलेंगे तो ऐसा लगेगा हम आदेश दे रहे हैं, है ना। लेकिन अगर आपको उसको रिक्वेस्ट में बोलना है देन हम क्या लगा देंगे, please, please open the window. या ज़रूरी नहीं है प्लीज़ जो है वो आगे ही लगेगा, प्लीज़ जो है वो open the window please last में भी लग सकता है, ठीक है। अब किसी को एडवाइस देनी है कि कुछ ऑर्डर करते हैं, order the pizza, order the burger, ठीक है, इस तरीके से भी आप इन को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, इंपेरेटिव वर्ब्स को। अब वॉर्न समवन, किसी को वॉर्न करने के लिए, लुक आउट, वर्क आउट, ठीक है, ध्यान से। गिव डायरेक्शंस और इंस्ट्रक्शंस, किसी को डायरेक्शन देने के लिए कि turn right at the corner, turn left at the corner, इस तरीके से आप कर सकते हैं। और ये जो वर्ड है ये हमारे, हमारे कौन से वर्ब्स हैं, ये हमारे इंपेरेटिव वर्ब्स है। ये जो ओपन हमने लिखा ना, ओपन द विंडो, इज ये हमारा कौन सा वर्ब है, इंपेरेटिव वर्ब है, ठीक है। अब ये बात ध्यान रखना है कि ये जो एक्शन वर्ब होता है वो हमेशा सेंटेंस के स्टार्टिंग में लगता है, ठीक है। अब ये जो हमारा ओपन द विंडो है, इसका जो ओपन है ये हमारा क्या है, एक्शन वर्ब। इसके पीछे जो वर्ड्स लगेंगे वो हम अपने आप से बना सकते हैं, like open the window, open the door, open the box, open the gift. तो कितने सारे वर्ड बन रहे हैं अपने आप। इंग्लिश बोलनी नहीं आती लेकिन कितने सारे वर्ड्स जो है अपने आप बन रहे हैं। इसी तरीके को यूज़ करके, इसी फॉर्मूला को यूज़ करके आप डिफरेंट डिफरेंट वर्ड्स बना सकते हैं। अब इसी चीज़ को रिक्वेस्ट में बोलना है तो प्लीज़ कर देंगे। अब इंपेरेटिव सेंटेंसेस जो होते हैं वो टू टाइप्स के होते हैं, एक होता है अफर्मेटिव और एक होता है negative. Affirmative imperative sentence and negative imperative sentence. अब ये का मतलब समझेंगे। अफर्मेटिव इंपेरेटिव सेंटेंस होते हैं tell someone to do something, यानी किसी और को बोलना कि ये काम करो, ठीक है। और नेगेटिव इंपेरेटिव सेंटेंस होते हैं कि tell someone not to do something, कि कोई ये काम तुम्हें नहीं करना है, ठीक है। इस बात का ध्यान रखना है, to form negative imperative sentences put don't और स्टॉप बिफोर द वर्ब। अगर आपको नेगेटिव बनाना है किसी भी चीज़ को तो आपको डोंट या स्टॉप का यूज़ करना है। डोंट का यूज़ करके वर्ब लगाना है, स्टॉप का यूज़ करके वर्ब लगा के आईएनजी करना है, ठीक है। अब एग्जाम्पल ले लेते हैं, अभी क्लियर नहीं हो रहा होगा। हमेशा ध्यान रखना है वर्ब सबसे आगे लगेगा, ठीक है। नेगेटिव में सिर्फ डोंट हम आगे लगा देंगे, बाकी वर्ब हमेशा हमारा सबसे आगे रहेगा।
चलिए तो एग्जाम्पल ले लेते हैं। जैसे हमें बोलना है दरवाज़ा मत खोलो, नेगेटिव है तो हम बोलेंगे डोंट ओपन द डोर, ठीक है। और अगर इसी को हमने स्टॉप के साथ लगा के बोलना है, यानी कि हमें बोलना है दरवाज़ा खोलना बंद करो, तो हम क्या बोलेंगे, स्टॉप ओपन द डोर, नहीं, तब हम बोलेंगे स्टॉप ओपनिंग द डोर, क्योंकि मैंने क्या बताया वर्ब के साथ हमारा क्या लग जाएगा, आई एन जी, ठीक है। इस बात का ध्यान रखना है। अब चलते हैं सेकंड एग्जाम्पल के ऊपर।
ठीक है, एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं। डांस जैसे हम कर रहे हैं तो हमें बोलना है डांस मत करो, डोंट डांस, ठीक है। और अगर हमको यहाँ पे बोलना है डांस करना बंद करो, स्टॉप डांस नहीं बोलेंगे, स्टॉप डांसिंग, ठीक है। अब इसके बाद हम काफी टाइम से देख रहे हैं, so far the subject was hidden you, but the subject can be named if the speaker needs to specify whom the command is meant for. देखो इतने देर से हम क्या देख रहे थे कि हमारा सब्जेक्ट नहीं था। सब्जेक्ट का मतलब क्या होता है, यू, है ना, सामने वाला जो पर्सन है, सब्जेक्ट तो था ही नहीं कहीं पे, लेकिन कहीं ना कहीं सब्जेक्ट था क्या, यू, लेकिन वो हिडन था। अब हम कह रहे थे ओपन द डोर, तो अपने आप को तो नहीं कह रहे थे, सामने वाले को कह रहे थे, तो सामने वाले को बोला मैंने open the door, open the window, ठीक है, लेकिन वो हिडन था हमारा यू। लेकिन हर बार तो यू हिडन नहीं रह सकता ना। अब चार लोग खड़े हैं और हमें चार लोग में से किसी को बोलना है कि दरवाज़ा खोलो जाके, ओपन द डोर, तो अगर हम चारों के सामने बोलते हैं तो चारों एक दूसरे का मुंह देखेंगे और सोचेंगे खोलने को बोला किसको है, देन हमें किसी का नेम मेंशन करना पड़ेगा कि नहीं। देन हम बोलेंगे, जैसे हम किसी का नेम लेंगे, hey Rahul open the window, open the door, ठीक है। राहुल स्टॉप लाफिंग, हंसना बंद करो। टिया वॉक द डॉग, कुत्ते को घुमाने ले जाओ, ठीक है। अब मैं आपको कुछ एग्जाम्पल्स दूंगी इंपेरेटिव वर्ब्स का, ठीक है। यहाँ पे ज़्यादा एग्जाम्पल्स तो नहीं दे सकते, बट कुछ एग्जाम्पल मैं दूंगी ताकि वीडियो बड़ी ना, बड़ी भी ना हो और आपको समझ भी आ जाए अच्छे से। अब लुक बिहाइंड यू, यहाँ पे जिस जिसके, अ, जो जो डिफरेंट कलर्स में लिखा है ना वो आपका वर्ब है, ठीक है, इंपेरेटिव वर्ब्स है, जो कि मैंने आपको बताया है हमेशा वर्ड के स्टार्टिंग में लगेगा, ठीक है। और जब नेगेटिव होगा तो उसके स्टार्टिंग में डोंट या स्टॉप का यूज करेंगे, और अगर स्टॉप का यूज करेंगे देन वर्ब के साथ आईएनजी लगेगा, ठीक है, क्लियर। अब हम प-, बढ़ते हैं इसके एग्जाम्पल के ऊपर। लुक बिहाइंड यू, अपने पीछे देखो। लुक हमारा क्या है, क्या है हमारा लुक, लुक हमारा है वर्ब, इंपेरेटिव वर्ब, ठीक है। लुक बिहाइंड यू, अपने पीछे देखो, ठीक है। टर्न लेफ्ट, ठीक है, बाएं मुड़ो। हैंड मी द फोन, अपना फोन दो, मुझे पकड़ाओ, ठीक है। Buy milk and bread, milk और ब्रेड खरीदो। प्लीज मेक द बेड, कृपया करके बेड बना दो, ठीक है। इसे प्लीज आ गया, जरूरी नहीं है कि प्लीज आगे पीछे भी लगा सकते हैं, आगे भी लगा सकते हैं, कहीं भी लगा सकते हैं, इस प्लीज से कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है, कि हमने वर्ब आगे नहीं लगाया या ऐसा कुछ, ठीक है, आप पीछे भी लगा सकते हैं। डोंट फॉरगेट योर लंच, अपना लंच मत भूलना। यहाँ पे देखो डोंट जो है नेगेटिव में आया, मैंने कहा था कि यहाँ पे जब भी नेगेटिव सेंटेंस आएगा तो वर्ब के आगे डोंट लग जाएगा, ठीक है।
अब हमारे यहाँ पे कुछ अलग आ गया। On your way home pick up your sister, कि घर आते समय अपनी सिस्टर को पिक कर लेना, ठीक है। इट्स अ नॉर्मल वर्ड्स, इसीलिए ये आगे लग गया, लेकिन अगर ये वर्ब है, वर्ब वहीं पे है, लेकिन ये एक नॉर्मल वर्ड है। On your way home pick up your sister. Now start the movie, movie शुरू करो। स्टॉप टॉकिंग टू मी, मेरे से बात करना बंद करो। क्लीन योर रूम, अपना रूम साफ करो। गिव मी डैट बुक, वो वाली बुक दो। डू योर होमवर्क, अपना होमवर्क करो। Take the dog for a walk please, कृपया करके डॉग को घुमाने ले जाओ। विजिट अस, हमसे मिलने आओ। पुश, धक्का दो। टेल योर नेम, अपना नाम बताओ। गिव डैट टू मी, वो मुझे दो। यूज योर कॉमन सेंस, अपना कॉमन सेंस लगाओ। लुक एट डैट, उसकी तरफ देखो। कम एंड सी अस, आओ और हमसे मिलो। थिंक अबाउट अस, हमारे बारे में सोचो। से हेलो, हेलो बोलो। डोंट लीव, मत जाओ। पुट इट डाउन, इसे नीचे रखो। कीप इट सेफ, इसका ध्यान रखो। प्रैक्टिस इंग्लिश, इंग्लिश का अभ्यास करो। कीप प्रैक्टिसिंग, अभ्यास करते रहो। डोंट स्टॉप प्रैक्टिसिंग, अभ्यास करना मत रोको, ठीक है। इसी के साथ काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स आपको मिल जाएंगे अगर आपको वीडियोस चाहिए। वीडियोस चाहिए तो वीडियोस के कमेंट में लिखें कि मोर वीडियो प्लीज़, देन इसी टॉपिक पे और वीडियोस आएंगे एग्जाम्पल्स के साथ। I hope you like this video. If you like this video then like, share and subscribe my channel. Keep practicing, keep learning with YN Learning classes.